Hello, good morning dear students. Standard first, subject E.V.S, lesson number 19। Lesson का नेम क्या है? The earth and the sky. Earth means क्या होता है? पृथ्वी, धरती जिस पे हम रहते हैं। एंड स्काई, स्काई मीन्स होता है आसमान, पृथ्वी और आसमान। देखो, we live on the earth. We means हम, लिव रहते हैं, ऑन मीन्स ऊपर, अर्थ, अर्थ धरती के ऊपर रहते हैं। ओ our earth has two parts. Our earth हमारी जो पृथ्वी है, धरती है, वो क्या रखती है? दो भाग रखती है, land and water. Land means होती है जो भूमि वाला मैदान होता है, वाटर जो पानी वाला, भूमि और पानी दो भाग रखती है। It is round like an orange. यह किस जैसी दिखाई देती है? नारंगी की तरह है। More than half of the earth is covered with water. More than means ज्यादा, हाफ, हाफ जो आधे से ज्यादा भाग है, ऑन the earth पृथ्वी का, is covered ढका हुआ है, विद वाटर पानी के साथ ढका हुआ है। We live हम रहते हैं, ऑन लैंड, लैंड मीन्स भूमि के ऊपर रहते हैं। We grow हम उगाते हैं, फूड भोजन जो हमारी फसलें वो उगाते हैं, ऑन लैंड किस पे? धरती के ऊपर उगाते हैं। We make houses on land. We make means हम बनाते हैं, हाउसेज घरों को, ऑन लैंड धरती के ऊपर बनाते हैं। The surface, जो सरफेस मीन्स होती है सतह है, ऑन the land धरती की, is not the same anywhere. हर जगह है वो क्या एक समान नहीं है। सम पार्ट्स आर फ्लैट, कुछ भाग है वो क्या है, फ्लैट मीन्स समतल है। They are called plains, उन्हें क्या बोला जाता है? प्लेन्स मीन्स होता है मैदान, मैदानी भाग बोला जाता है। Most people live in the plain, जो ऑलमोस्ट जो सबसे ज्यादा पीपल मनुष्य है वो कहाँ रहते हैं? मैदानों में रहते हैं। The high parts of the land are called hills. जो हाई मीन्स होता है जो ऊपर का भाग होता है, जो ये दिखाई दे रहा ना हमें ये वाला, इन्हें क्या हिल्स पहाड़ियां बोला जाता है। Very high hills are called mountain. और जो सब बहुत वेरी हाई मीन्स जो बहुत ऊपर जो पहाड़ियां होती हैं उन्हें क्या बोला जाते हैं? पर्वत बोले जाते हैं, माउंटेन बोला जाता है। Rivers start from the mountain. जो रिवर्स है, नदियां हैं, वो कहाँ से शुरू होती है? माउंटेन्स पर्वतों से शुरू होती है। एंड फ्लो बहती है थ्रू the plains, और मैदानों की तरफ क्या आती है? बहती है। Look at the sky in the day. Look means देखो, स्काई मीन्स आसमान की तरफ, इन the day दिन के अंदर आसमान की तरफ देखो, ये रहा। You will see the sun shining in the sky. हम क्या देख सकते हैं? जो सूर्य है वो क्या करता है? चमक रहा है, इन the sky आसमान के अंदर चमक रहा है। Look at the sky at night. हम रात की तरफ आसमान की तरफ देखो। You will see the shining stars and the moon. और रात में हमें क्या दिखाई देता है? चमकते हुए तारे, स्टार्स मीन्स तारे, एंड मून मीन्स जो चांद है, ये हमें चमकता दिखाई देता है। आपको ये लेसन तीन चार बार अच्छी तरह रीड करना है। Thanks, have a nice day.